Hello everyone, welcome on my channel अभी news आ रही है कि हमारे राश्पती ने आठ नए गवर्नर की नुक्ति की है और इन में से जो कुछ ऐसे हैं जो cabinet minister हैं उनको गवर्नर बनाये गया है और कुछ गवर्नर्स ऐसे हैं जिनको सफल किया गया है एक state से दूसरे state में तो इस वीडियो में हम सभी चीजों को देखेंगे तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम और first question देखते हैं Who is appointed as the new governor of Goa Goa के नए गवर्नर की ने नुक्ति किया गया है तो इसका सही answer क्या होगा Option A, PS Sridharan Pillai PS Sridharan Pillai को Goa का नए गवर्नर नुक्ति किया गया है और इससे पहले PS Sridharan Pillai जो थे वो कहा के गवर्नर थे तो ये मिजोरम के गवर्नर थे मिजोरम से इनको Goa शिफ्ट किया गया है तो इसका सही answer है भंडारू दत्तार या बंडारू दत्तारया को हर्याना का नया गौर्णर नुक्त किया गया है और इससे पहले जो थे बंडारू दत्तारया कहा के गौर्णर थे तो ये हिमाचल प्रदेश के गौर्णर थे हिमाचल प्रदेश से इनको हर्याना सिफ्ट किया गया है तो ये भी ध्यान देखिएगा पहले हिमाचल परदेश के थे और अभी जो है इन्हें हरियाना का गवर्णर नुक्त किया गया है तीसरा कोस्टन देखते हैं Who is appointed as the new governor of हिमाचल परदेश हिमाचल परदेश के नए गवर्णर किने नुक्त किया गया है तो हिमाचल परदेश के भी पुराने गोवर्नर कौन थे भंदारू दत्य रहा थे और इन्हें कहां shift किया गया है हरियाना shift किया गया है तो अभी जो नए गोवर्नर है हिमाचल परदेश के वो कौन बने है तो इसका सही अंसर होगा option C राजेंदर अर लेकर जो हैं अभी हिमाचल परदेश के नए गोवर्नर बने है चौता कुस्सन देखते हैं Who is appointed as the new governor of जारखंड जारखंड के नए गोवर्नर किने निउत किया गया है तो इसका सही अंसर क्या होगा option D रमेश ब्यास रमेश ब्यास को जो है जारखंड का नए गोवर्नर निउत किया गया है और इससे पहले जो थे ये कहां के गोवर्नर थे तिरपूरा के गोवर्नर थे तो तिरपूरा से इनको जारखंड शिफ्ट किया गया है रमेश ब्यास को Question number 5 देखते हैं करनाटका के नए गोवर्नर किने नुक्त किया गया है तो इसका सही अंसर कौन सा होगा option A थावरचन्द गहलोट करनाटका का नए गोवर्नर नुक्त किया गया है Question number 6 देखते हैं तो इसका सही अंसर होगा option B मंगु भाई सी पटेल मंगु भाई सी पटेल को मद्द परदेश का नया गौवर्णर नुक किया गया है कोस्टन नमर 7 देखते हैं 7 हो गई मिजोरम के नय गौवर्णर किने नुक किया गया है तो इसका सही अंसर होगा option C हरी बाबु खामभा पती हरी बाबु खामभा पती को मिजोरम का नया गौवर्णर नुक किया गया है और इससे पहले मिजोरम के गौवर्णर कौन थे तो वो थे पीए स्रिधरन पिल्लई अभी मैंने आपको बताया और इन्हें कहां स्यूट करिया गया है इन्हें गौवा स्यूट किया गया है कौस्टन नमर एट देखते हम कुई जपॉंटेड एस दे न्यू गौवर्णर आप तिरपुरा तिरपुरा का नया गौवर्णर किसे न्यूट किया गया है तो इसका सही अंसर होगा ओप्शन डी सत्य देव नरायन आरिया सत्य देव नरायन आरिया को तिरपुरा का नया गौवर्णर न्यूट किया गया है और इससे पहले ये कहा के गौवर्णर थे तो हरियाना के कौस्टन नमर नाइन देखते हम Who appoints the governor of state State के जो गौवर्णरs हैं उनको कौन appoint करता है, तो इसका से answer क्या होगा, option B, president, राष्टपती जो है, वो state के governors को appoint करते हैं, question number 10 देखते हैं, what is the article under which governors are appointed by the president, किस article के तहत, president जो है, governors को appoint करते हैं, state में, तो इसका से answer क्या होगा, option B, article 155, तो hope आपके सारे questions clear हो गए होगे, अगर आपको ये वीडियो अच subscribe to my channel, thank you